आज की जो वीडियो है वो बैसिकली डियू एललबी के इंट्रेंस एक्जामिनेशन पैटन कौन सा होगा और सलेबस अभी अपडेट हुआ है 2023 का सलेबस क्या रहने वाला है और पेपर पैटन कौन सा फेलो फॉलो होगा सीट्स कितनी है एलजिबिलीटी क्राइटेरिय क्या है तो मैं सबसे पहले आपको ये डियू का बुलेटन दिखा दू ये पीजी का बुलेटन है ललबी का आपको करनी है अगर डियू से तो सबसे पहले यहां कैटेगरी का हिसाब यहां पर इन्होंने दो कैटेगरी बता रहा कि 1A और 1B तो सबसे पहले इन्होंने कहा है आपके पास master degree है तो ठीक लगा देना otherwise master degree compulsory नहीं है यह चीज़ आपको ध्यान में रखनी है अब यहां पर minimum marks आपके कितने होने चाहिए यह चीज़ आप ध्यान से देखो तो यहां पे इन्होंने का है 50% marks in aggregate or equivalent grade for candidate belong to UR and EWS तो सबसे पहले मैं बता दूँ 50% compulsory है आपके bachelor degree में या master degree में होना अगर आप general category या EWS category से belong करते हो और अगर आप OBC, CW और PW category से belong करते हो तो कम से कम 45% होने चाहिए और अगर आप SC और ST category से belong करते हो तो कम से कम 40% होने चाहिए तो इस तीन category यहां पर आप लोगों को बता दिय है मैंने category का हिसाब अब यहां पर मैं आपको बता दू CUT का पेपर कोड C O Q P 11 वाला फॉलो होगा अब यहां पर मैं आपको दिखा दू CUT PG का जो मतलब बुलेटन था यह उसका paper pattern आप आप देख लेना तो paper pattern यहां पर C C O Q P 11 यह paper code है आपका जिसमें से आपके 100 questions आएंगे अब यह questions कैसे कैसे होंगे मैं भी आपको नीचे बताता हूँ हिंदी English language से होंगे comprehension होंगी verbal ability general knowledge यानी general awareness होगी computer basic मतलब basic computer से questions होंगे और logical reasoning से questions होंगे अब मैं बात कर ले तो syllabus इसके आगे मैं बात करूँ हूँ सेट्स की अभी मैं आगे बात करूँ हूँ पहले syllabus बात कर लेते हैं तो basically syllabus की यहां मैं बात करूँ तो सबसे पहले C O Q P 11 यहां पर आप लोग देख सकते हो general paper है यहां पे इन्होंने चीजे बता रखिए आपको सा आपको एक ही language में करना है या तो हिंदी करनी है इंग्लिश में comprehension करनी है ठीक है और the remaining question will be would be bilingual ठीक है अब यहां पर मैं बात कर ले तो general paper आपके C O Q P 11 के आप लोग देख सकते हो तो सबसे पहले English comprehension में क्या-के चीज़े आप से पूछी जाएंगी तो basically आपकी English grammar है English uses error है जंबल पेरा है sentence correction है sentence improvement है reading comprehension है paragraph है यहां पर one word substitution है synonyms और antonyms जो हमेशा पूछे जाती है तो पूछे ही जाएंगे ठीक है और idioms and phrases है अब यहां पर मैं बात करोता हूँ हिंदी में comprehension किस तरीके से तो हिंदी में comprehension अगर आप हिंदी में करना चाते हो तो हिंदी में हिंदी पूछे जाए अशुद परियोग परिच्छे का उचित करम वाक्य शुद्धी वाक्य परिश्कर पार्ट बोधन वाक्य की पूर्णता अनेक शब्दों के लिए एक शब्द हो गया समनार्थी या फिर विलोम शब्द हैं आपके मुहावरे पूछे जाएंगे और कभी काह अब मैं बात करता हूँ आपका दूसरा कोशन में आपके क्या क्या चीजे होंगी तो में बैसिकली आपके पास यहां पर पार्टनर्शिप पूछी जाएगी सिंपल हो गया सिंपल इंट्रेस्ट पूछा जाएगा ठीक है कमपॉंड इंट्रेस्ट हो गया प्रोफिट कम आगे होगा अब बात करता हूं मैं लोजिकल रिजीनिग में क्या क्या चीज वैं तो रोजीकल रिज ने बैसिकली रिनकिंग्ट यह अगै 2 3 ठीक है sequencing है यहां पर statement argument है यहां पर cause and effects है statement है यहां पर statement and conclusion है number series है blood relation test जो हमेशा पूछा जाता है coding decoding हो गया ठीक है nonverbal reasoning हो गया inference हो गया analogy test हो गया symbol based problems हो गया direction and distance test यह सब आप से पूछ जाएंगे logical reasoning के अंदर अब मैं बात करता हो data interpretation के अंदर क्या के चीज़ आप से पूछ जाएंगी तो pie chart हो गया line chart हो गया bar graph हो गया tabular chart हो गया mixed graph हो गया data sufficiency हो गया graph number system हो गया ठीक है और यहां पर sets and when diagram हो गया बस यही आपका syllabus है कोड मतलब syllabus रहने वाला है अब मैं आगे बात करता हूं कितनी कितनी सीट्स है तो basically यहां पर सीट्स का इसाब यह है यहां पर तीन सेंटर है आप लोग को पता होगा सेलसी है केंपस ओफ लो सेंटर ठीक है जिस भी तीन सो नभे सीट है अनिजर्वड के अंदर ठीक है यह बहुत बड़ा अकला है और यहां पर एस्टी के लिए सेवन्टी टू यानि बहातर सीटे हैं दो सो साट सीटे ओबी सी के लिए हैं और एडब्लूस के लिए 96 अब ल से ल्लबी करनी है यहां पर 433 सीटे हैं स्सी के लिए स्टी के लिए 216 एडब्लूस के लिए 780 सीट है और एडब्लूस के लिए 289 यानि एकदम 290 करीब एक कम 290 है ठीक है अब के टेगरी टू यहां पर निल है के टेगरी आपकी टू फिल अप नहीं होगी इस जिए जिह अब मैं आप लोगो समझ में आगे होगा स्लेबस एक्जामनेशन प्रेटन कौन सा फॉलो होगा आप जब पेपर कोड जब आप तो जब आप सी उटी पीजी का फॉर्म फिल अप करो तो उसमें आपको किस तरीके से सब्जेट सेलेक्शन और यूनिवर्सिटी सेलेक्शन क करना है तो वीडियो का लिंक में डिस्क्रिक्शन में देदूं आप चेकाउट कर सकते हो और बाकि अगर आपकी कोई क्वेरी है तो आप मुस्से इस्टेग्राम पर पूस सकते हो